तुलार असे बारो सनी बार का दिन चार नौम बर आज चंद्रमा आपकी कुनली के कर्म स्थान में बहुत मजबूती से आपके भाग्य को चमकाने का काम करेगा क्योंकि चंद्रमा आपके कर्म भाव का स्वामी है जो अपने घर में बैठ कर आपकी जीवन में आपके कर्मों का फल आपकी जीवन में मिहनत का परिनाम और आपको बड़ा सुख संपत्ती देने वाला योग बना रहा है क्योंकि आत्रि पुसकर योग है पुनवर्सुन अच्छतर का बिरस्पती पुसन अच्छतर का सनी जिसके परभाव से आज आपका जीवन परभावित है आपके लिए सुब फल लेकर आया है बड़ी सफलता काम्याबी खुसखबरी का योग बना रहा है आपकी कुनली के ल सत्तमभाव में बैठा बिरस्पती पुन्द्रिष्टी से लगन को देख रहा है और बिरस्पती के सुखस्थान में चंद्रमा है जो आपके कर्म का घर है और आपने कर्म से जीवन में आप सफलता काम्याबी पाएंगे पंचमेश सनी जीवन के सुखो का भोग करने में आपकी मदद करता है और द्वादस में बैठा सुक्र केतू आपके जीवन में उनती तरक्की का योग बनाता है यानि जीवन के परतेग छेतर में आप तरक्की कर पाते हैं ज्यादा धन कमाते हैं ज्यादा खर्च करते हैं ज्यादा सफलता पाते हैं आत्य विश्वास आपका बना रहता है जीवन में सुक संपत्ती प्राप्त करते हैं भाग्य साली सौभाग्य साली होते हैं विरस्पती स सनी का परभाव है सुक्र बुद्ध की द्रिष्टी है चंद्रमा बुद्ध मंगल और विरस्पती चार चरण में आज दिन बैतित होगा जो धन बैभव लेकर आएगा भाग्योदे का योग बनाएगा जीवन में खुसियों का सौगात लेकर आज विरस्पती के परभाव से दिन की सुरवात होगी और सुभ योग त्रिपुसकर योग में पुस नच्छतरकासनी जीवन में उपलब्धी तरक्की लेकर आएगा आज आप भग्य साली हैं सब भग्य साली हैं तुलारासिवारो आज आपकी किस्वत भी चमकेगी और आपकी जीवन में सपलता आवी का योग भी बनेगा तो तुलारासिवारो चलिए जानते हैं विस्तार से आज का तुलारासिवारो जय स्रीराम जय हन्मान संकर से रच्छा करो हे महावीर हन्मान संकर मोचन करपानिधान जय हन्मान निश्चे प्रेम परतीते बिने करें सन्मान तेही के कारज सकल सोबे सिद्ध करें हन्मान हन्मान जी आपको भाग्य साली बनाए संकर से रच्छा करो हे महावीर हन्मान संकर मोचन करपानिधान जय हन्मान जय जय हन्मान सनी बार का दिन चार मौमबर कातिक मा किस पच की सत्मीती थी त्रिपुसकर योग पुनवर्शू नचत्रे सुबह साथ बच कर संतावन मिनर तक बिरस्पती स्वामी होगा और बिरस्पती आपकी जीवन में सुख लेकर आएगा साथ योग एक बच कर तीन मिनर तक उसके बाद सुब योग अपने परभाव से परभावित करेगा जब सुब योग का परभाव रहेगा उस समय आपकी कुनली को पुस्न चतर का सनी अपने परभाव से परभावित कर रहा होगा आपकी अधुरी इच्छा को पूरा करने ब वाला है क्योंकि आपकी कुणली में सनी इस समय बड़ा प्रभाव साली है सनी बड़ा सक्ति साली है जो आपकी जीवन में अपने प्रभाव से आपके भग्य को परभावित कर रहा है और आपको बहुत ही प्रभाव साली बना रहा है सनी इस समय धनिस्टान अच्छतर के प्रभावित हो गया है जबकि मंगल इस समय विरस्पती से परभावित है और विरस्पती चंद्रमा को भी परभावित कर रहा है और पुर्णवर्सु नचत का विरस्पती आपको भी परभावित कर रहा है विरस्पती के परभाव से धन बरता है विरस्पती के परभाव से भ एकल्प आकांचा आपके पडिवार में खुषी लेकर आती हैं संतान से आपको सुख मिलता है आकरसक ब्रक्ट्ट होता है इस तरी और ढजंसे क्या होते हैं सुख में बिथी होती खुशी महसूस होगी किसमत आप पर महर्बान होगा और परिश्रम का फल भी मिलेगा एस वर्ज बैभब आपकी जीवन में बढ़ेगा सुक्धन सफलता से आप बड़े भाग्य साली बनेंगे बड़े सौभाग्य साली बनेंगे दिन चार चरन में बैतीत होगा चंद्रमा भी है बुद्ध भी है मंगल भी है और विरस्पती भी है इस समय मंगल जो है वो सुर्ज के साथ बैठकर आदित योग बना रहा है और मंगल विसाखा नचत्र में विरस्पती से परभावित है जबकि सुर्ज इस समय स्वाती नचत में राभु से पर्भावित्थ हो गया है आज का दिन आपके लिए भाग्षाली दिन है सभाग्षाली योग है जीवन में बड़े काम करके बड़ा नाम कमाना अपनी जीवन में सुख्र पाना धन कमाना जीवन में आनंद और आगे बढ़ना क्योंकि समय सुक्र जो है वो चंद्रमा के प्राक्रम अस्थान में बैठा है और सुक्र जब चंद्रमा के प्राक्रम भाव में बैठता है और सुक्र के धन अस्थान में जब बुद्ध का गोचर होता है तो सुक्र बड़ा प्रभाव साली हो जाता है जीवन में तरह तरह का सुख देता है अपने सामर्थ से अपने मिहन से आप सफलता भी पाते हैं सुख भी कमाते हैं जीवन का आनंद भी लेते हैं भाग्य साली भी बन जाते हैं तो दीन हर तरह से आपके लिए उनती तरक्की और जीवन में बड़ बनना चाहते हैं, ज्यादा धन कमाना चाहते हैं, जीवन में सुख पाना चाहते हैं, तो अपने आत्मिस्वास को बना कर रखें, मिहनत से काम करें, भागे भी बदलेगा, मत्यो कांचा की पूर्ती भी होगी, सोहरत भी पाएंगे, इज़्जद भी पाएंगे, और सान की जि दिन बैतित होगा और आने वाला समय भी आपके लिए लापकारी और भाग्य साली साबित होगा यानि आज का दिन आपते जस्वी हैं उत्सा से काम करें यह आपका गोल्डेन पिरियट चल रहा है क्योंकि आज पुन वर्सुन अच्छत्र में दिन की सुरवात होगी तृपु इसा योग बनता है तो आपको कस्टों से मुक्ति मिलती है जीवन में कुछ बड़ा काम हो जाता है कोई बड़ी तरक्की हो जाती है विशेश रूप से लापकारी समय होता है आप अपने सभी कार्ज को सफलता से पूरा करते हुए सकरात्मक परिनाम की प्राप्ति करते हैं आंदनी का रास्ता खूलता है और सनीदेव के प्रभाव से आने वाले कस्ट भी सुब फल में परवर्तित हो जाते हैं मन की परसानियों का समधान मिलता है सुब इस्थिती में ग्रहों का गोचर जीवन के संघर्स पर विजय प्राप्त करने में आपकी मदद करता है तो जी अच्छा है समय भाग्य साली है मिहनस से काम करेंगे भाग्य भी आपका चमकेगा मिहनस से काम करेंगे सुख भी मिलेगा सफलता सव भाग्य से आपकी जीवन में हर तरफ खुसाली होगी खुसियां प्राप्त होगी खुस खबरी मिलेगी आप भी खुस रहेंगे तो मिहनस एपने काम को करें निश्चिति आपकी जीवन में आनंधन की प्राप्ति होगी आप भग्य साली बनेंगे भाग्योदे और किस्मत चमकने के संकेते साप साप दिखाई दे रहे हैं आज आपके काम की तारीफ होगी किस्मत का साथ मिलेगा नौकरी बैपार की स्थिती अच्छी होगी और भाग्य का सितारा भी चमक उठेगा आज रावुकाल 9 बचकर 20 मिनर से 10 बचकर 42 मिनर रावुकाल के दोरा किसी भी सुप्राम का सिरी गनेश ना करें पूरब विशा की तरब से दिन की सुरुवात ना करें आपके लिए लखी कलर ग्रीन होगा लखी नमबर 6 होगा आपके लिए सुब मूरत ब्रह मूरत सुबा 4 बचकर 51 मिनर से दिन की सुरुवात होगी पुनवर्सुन अच्छत्र का विरहस्पती आपके लिए बड़ा परभाव साली होगा लेकिन जीवन का सुख है और संपती उनती के लिए सुब समय सफलता पाने का सुब समय सुब 6 बचकर 35 मिनर से तृपुसकर योग में आरंभ हो जाएगा जो आपको सफल बनाएगा जो आपके जीवन में धन संपत्ती का योग बनाएगा विजय मूरत एक बचकर चववन मिनत आपके लिए काफी सुभ रहेगा आप बरे भाग्य साली सा भाग्य साली हैं अपने कॉन्फिडेंस को बना कर रखें मेनस से काम करें निस्चित ही आज का दिन आपको सुख देगा भाग्य साली सौ भाग्य साली बनाएगा आप अपने सपनों को पूरा करेंगे और अपनी जीवन में तरक्की उनत्ती सुख समरिद्धी की प्राप्ती करेंगे तो आज का दिन बहतर दिन है भग्य साली योग है, सनी बार का दिन है, सनी देप की पूजा करें, हनमान जी का दर्सन करें, हनमान चाली सा का पाट करें, पीपल के बिछ में तेल का दीपक जलाएं, आपके सपने साकार होगे, आपके जीवन की कस्ट बाधा दूर होगी, भग्य साली बनेंगे, बड़ी पलता काम्यावी खुश्खबरी की प्राप्ती होगी जै स्रीराम जै हन्मान